भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, एकाकी यत चित्तात्मा, जो एकाकी है और जिसका चित्त परमात्मा में लगा हुआ है। अब एकाकी रमण का अर्थ समझते हैं। एकाकी का अर्थ अकेलापन नहीं होता। एकाकी यानी कि एकपन, जब एक हो गया। अकेलेपन का अर्थ होता है Loneliness. एकांत का अर्थ होता है, एकाकी का अर्थ है aloneness, यानी कि एक ही रह गया। अकेलेपन में दूसरे की मौजूदगी चाहिए। कुछ खल रहा है, कुछ बेचैनी हो रही है, कुछ परेशानी हो रही है कि कोई है नहीं, मैं अकेले बैठा हूँ। लोग डरते हैं, घबराते हैं। इसलिए अकेले जब कोई बैठता है तो कोई न्यूज़पेपर पढ़ने लगता है, कोई रेडियो चला लेता है, परंतु अपने साथ नहीं बैठना चाहता। अकेलापन आत्मघृणा के कारण हो जाता है। अंदर जो भाव आता है कि हम अकेले ही रह गए, कोई हमारे साथ ही नहीं है, कोई बोलने वाला नहीं है, तो लोग क्या करते हैं, परमात्मा से भी बात करना शुरू कर देते हैं, उनसे भी वार्तालाप करते हैं। अकेले में बैठे बैठे कुछ बोल रहे होते हैं, भगवान से कुछ शिकायत कर रहे होते हैं। तो अकेलेपन में क्या है? अकेलेपन में है दुख, अकेलेपन में है चिंता। परंतु जो एकांत में वास करने लगता है, यानी जो अपने भीतर उतरने लगता है, उसे एकपन का अनुभव होता है कि वही ब्रह्म जो है वो मेरे अंदर है, वही इस संसार के अंदर है। मैं और तू का जो विभाजन है वो विभाजन ही समाप्त हो जाता है, सिर्फ एक वही ब्रह्म रहता है। इसलिए साधना में जब साधक गहराई में जाते हैं तो उन्हें अनुभव होता है शिवोहम, मैं ही वह शिव हूँ। तो वही शिव का अंश हम हैं, हम सब आत्माएं वही अंश हैं परमात्मा के। तो वही ब्रह्म का अनुभव सब जगह, चाहे कोई पशु पक्षी हो, कोई व्यक्ति हो, सब जगह वही ब्रह्म दिखता है। और व्यक्ति एक आनंद की, एक ट्रांस की अवस्था में चला जाता है, समाधि जैसी अवस्था आने लगती है, चलती फिरती समाधि। तो सब जगह परमात्मा के दर्शन होंगे। आप अकेले बैठे हैं तो भी, भीड़ में है तो भी, बाजार में है तो भी, हिमालय की गुफा में है तो भी, कोई फर्क नहीं पड़ता कि संसार का सीन कैसे बदल रहा है, परिस्थिति कैसे बदल रही है, अंदर आ गई स्थिरता। कितने भी शास्त्र पढ़ लिए जाएं, ज्ञान नहीं होता। ज्ञान होता है जब खुद की किताब, जीवन की किताब पढ़ी जाती है, जीवन की किताब के पन्ने खोले जाते हैं।
अभी तक हमने अपनी ज़िंदगी की किताब खोलकर देखी ही नहीं, अपने आप को देखा ही नहीं, जाना ही नहीं, अपने बारे में विचार नहीं किया, गहराई से अपने भीतर नहीं उतरे। दूसरा व्यक्ति हमारे बारे में कुछ नहीं बता सकता, दूसरा तो हमें दृश्य की तरह देख सकता है, परंतु हम अपने आप को दृष्टा की तरह देख पाते हैं। दृष्टा की तरह देखना ही जानना है, वही हमारा स्वभाव है, बस उसी में स्थिर होना होता है।